दोस्तों नमस्कार, आज हम एक खास जगह में बैठे हैं। कहाँ पे बैठे हैं वो बाद में बताएंगे। हमारे साथ है वीडियो क्रिएटर नदीम भाई। नदीम भाई, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे इस प्रोग्राम में।
शुक्रिया, thank you.
दोस्तों, इनके जो चेहरा है वो अपने आप में एक पहचान है, तो ज़्यादा कुछ बताने की ज़रूरत नहीं है। हम सीधे सीधे इनके जर्नी पे जाएंगे। नदीम भाई, हम आपके बारे में ये जानना चाहेंगे कि आपकी जो क्रिएटिविटी है इसकी शुरुआत जो है कब और कैसे हुई?
शुरुआती दिन थे, मतलब दो हज़ार सोलह की बात है। मैं एक पेज चलाता था, मतलब उस टाइम पे मीम पेजेस का थोड़ा सा दौर चला चला था इंस्टाग्राम पे, हार्डली पाँच से दस पेजेस होंगे। तो उस टाइम पे मैं उसमें मीम्स डालता था, जोक्स वगैरह डालता था। तो कुछ क्रिएटर लोगों के उस टाइम पे जिन्होंने शुरुआत ही की थी, तो मेरे पास मैसेज आते थे कि हमारे वीडियो डाल दो उसमें। मैं देखता था तो इससे अच्छा तो मैं बना सकता हूँ, मतलब ट्राई कर सकता हूँ। तो मैंने एक बना के ऐसे ही डाला, तो तीन दिन बाद देखा तो उसमें बहुत अच्छा रिस्पॉन्स था और मतलब मजाक में बना दिए थे। अब देखता हूँ तो सोचता हूँ क्या बनाया था।
तो आप प्रोफेशनल तौर पे कब बनाने लगे, कब से बनाने लगे?
<laughs> प्रोफेशनल तौर पे दो हज़ार सोलह लास्ट सत्रह सॉरी, मतलब वीडियो बनाने के दो साल बाद से।
ओके, हमने सुना है कि आप फेसबुक की जो ऑफिस है बॉम्बे में, वहाँ भी आपको बुलाया गया था, उसके बारे में थोड़ा बताइए।
हाँ, वो ऐसा था कि अचानक से एक दिन कॉल आया, जो मैनेजर थे हमारे, तो उनका कॉल आया कि कल फेसबुक ऑफिस जाना है। हम लोग दस से पंद्रह लोग थे, मतलब पूरे इंडिया से थे, तो छत्तीसगढ़ से मैं ही अकेला था। तो वहाँ पे मीटिंग है, जो फेसबुक क्रिएटर उन लोग स्टार्ट करने वाले थे, मोनेटाइजेशन स्टार्ट करने वाले थे, उसके बारे में जो वीडियो क्रिएटर्स थे तो उनसे कुछ डिस्कशन करना था। उसके लिए हम लोगों को बुलाया गया कि क्या करना चाहिए, कैसा है, तो वहाँ पे बुलाया।
आपकी वीडियो में जो सब्जेक्ट होते हैं वो किस तरह के होते हैं, उसके बारे में बताइए।
सब्जेक्ट ऐसे होते हैं कि मतलब जो हमारा यूथ है और जो उनके आसपास चलता है, जो वो डेली जो उनके साथ होता है पर वो समझ नहीं पाते कि क्या हो रहा है, तो उसको कॉमेडी वे में एक तरह से मैसेज भी पहुंचता है कि हम लोग क्या कर रहे हैं, क्या नहीं कर रहे हैं, क्या सही है, क्या गलत है। कुल मिला के एक कॉमेडी रहती है जिससे दिन भर की थकान एक आदमी मिटा सके।
आपकी जर्नी के बारे में आगे जाने उससे पहले हम दोस्तों बताना चाहेंगे, ये मरीन ड्राइव का इलाका है, ये टपरी बहुत ही प्रसिद्ध स्थल है, यहाँ पे यूथ का हमेशा जमावड़ा रहता है। तो नदीम भाई, आपकी जो वीडियोस हैं उसकी जो जो सारे टूल्स हैं, क्या क्या चीज़ आप खुद करते हैं? एक्टिंग तो आप करते ही हैं।
मैं सबसे पहले पब्लिक प्लेस में रहता हूँ, जहाँ पे कुछ कॉमन लोग या यूथ घूमता है, उनकी बातों को, उनकी चीज़ों को ऑब्जर्व करता हूँ। फिर वहाँ से कुछ एक पॉइंट चाहिए होता है जिससे मैं एक स्टोरी बनाने की कोशिश करता हूँ। उसको सात आठ मिनट का कैसे दिखा सकता हूँ, वो मैं पहले सोचता हूँ करीब एक हफ्ता दस दिन कि क्या कर सकता हूँ इसमें, क्या एक स्टोरी तैयार होती है। स्टोरी तैयार होने के बाद अपने टीम वालों से डिस्कस करता हूँ कि ये ये चीज़ बनानी है और फिर शूटिंग कहाँ करना होगा, तो वो लोकेशन को पहले ढूंढना। लोकेशन ढूंढने के बाद फिर आता है कि कौन कौन किसका क्या रोल रहेगा, उनको ये बताना। फिर उसके बाद खुद डायरेक्ट करना, शूट करना, और कॉस्ट्यूम डिज़ाइनिंग वगैरह वो तो है ही। उसके बाद एडिटिंग भी खुद ही, और नाम djnaddy है तो मतलब मेरा पहले सपना था कि डीजे बनूंगा, म्यूज़िक प्रोड्यूसर बनूंगा, पर मेरे वो <laughs>
सारे काम आप कर लेंगे तो दूसरों को तो मौका कुछ दीजिए, सारा काम काम कर ही रहे हैं।
नहीं, खुला है, खुला है मेरे यहाँ पे। जो अगर कुछ भी करना चाहता है मेरी टीम में, सबके लिए खुली छूट है, जो अपना दिमाग लगाता है जैसा करता है। पर ऐसा है कि मैं किसी और के ऊपर डिपेंड होने से अच्छा खुद ही करता हूँ, ताकि मतलब आज की डेट में ऐसा है कि किसी के ऊपर डिपेंड हो गया तो डिले होता है और जो चीज़ हमको चाहिए, जो हमारे दिमाग में, वो नहीं मिल पाती।
बहुत महत्वपूर्ण बात है कि दूसरे पर हम डिपेंड रहते हैं तो चीज़ें वो पीछे हो जाती है। आज की तारीख में जिसको देखो वो यूट्यूबर बनता जा रहा है, तो उस पर आप क्या कहेंगे? भाई यूट्यूबर बनना तो बहुत आसान है, लेकिन उसको मेंटेन करना काफ़ी मुश्किल होता है, तो ऐसे लोगों को क्या मैसेज देंगे आप?
यूट्यूबर एक तरह से मैं बोलूँगा अगर तो बनना भी आसान नहीं है।
ओके
क्या होता है, अगर मेरी दो लाख ऑडियंस मुझे देख रही है ना, क्यों देख रही है? क्योंकि वो उनको अच्छा लग रहा है, अच्छा लग रहा है तो वो चाहेंगे कि हम भी वो करें, बट उनको ये पता नहीं कि हमारे पास वो टैलेंट नहीं है। ये मैं तारीफ वाली बात नहीं कर रहा हूँ। मैं अगर कॉमेडी कर सकता हूँ तो हो सकता है जो बंदा है वो उसको कुकिंग आती हो या कुछ पढ़ाई के मामले में उस फील्ड में यूट्यूब चालू कर सकता है, बट उसको कॉमेडी देखना पसंद है तो इसका मतलब ये नहीं कि उसको कॉमेडी ही बनाना है।
ओके
उसको जिस फील्ड में है तो उसको ये देखे कि उसका टैलेंट किस फील्ड में है और उसको वो चीज़ करना चाहिए।
जो लोग चाहते हैं कि भाई फेसबुक या सोशल मीडिया के ज़रिए अपना करियर को ग्रोथ करें या उसे अर्निंग करें, उनके लिए क्या कहेंगे आप?
देखो, अर्निंग सोच के अगर आप स्टार्ट कर रहे हो तो शायद बेवकूफ़ी है। अगर आपको लगता है कि हाँ मेरे अंदर वो टैलेंट है, वो चीज़ है, मैं ये करूँगा और यही मेरी वो है, तो ठीक है, वरना कोई मतलब नहीं।
ओके,
अर्निंग सोच के ही अगर चालू करना तो फिर वो नहीं हो पाएगा।
आखिरी सवाल ये है कि आज के दौर का जो भी क्रिएटर रहा है वो टिकटॉक में रहा है। आप संभवतः ऐसे युवा हैं जो टिकटॉक से दूरी बना के चले, हालांकि वो बैन हो गया है, आखिर क्यों आपने उससे दूरी बना के चले?
टिकटॉक गलत नहीं था, मतलब वो चाइना इंडिया का मामला हटा दो, एक प्लेटफॉर्म में देखेंगे तो प्लेटफॉर्म कोई भी गलत नहीं होता, जो वहाँ पे क्रिएटर होते हैं वो गलत होते हैं। फिर टिकटॉक में ऐसा था कि वो लोग मुझे डी एम भी करते थे, मैसेज करते थे कि हमारे प्लेटफॉर्म में आओ। मैं टिकटॉक में था सिर्फ लोगों को देखने के लिए कि मतलब क्या चल रहा है, उसके लिए कंटेंट बनाने के लिए मैं कभी नहीं रहा उसमें।
ओके, हाँ
उसमें यह है कि मतलब किसी एक बंदे ने एक चीज़ की तो अपना दिमाग लगाए बिना एक लाख लोग चीज़ वही करेंगे।
ठीक।
मेरा सबसे बड़ा वही था कि मतलब कुछ अपना करो, अगर कर भी रहे हो तो मतलब खुद की पहचान बनाओ।
तो दोस्तों आपने देखा कि नदीम भाई ने अपनी सारी जर्नी आपके सामने रखी और सबसे महत्वपूर्ण बात उन्होंने जो कही है कि आपको अर्निंग सोच के अगर आप आ रहे हैं तो ये बेवकूफ़ी है, और आपको लगता है कि कॉमेडी आपको पसंद है या कोई विधा आपको पसंद उस पर आप वीडियो बनाएं वो भी गलत है। आप क्या बेहतर कर सकते हैं, क्या आगे आप बढ़ सकते हैं, उस पर आप ध्यान दीजिए। तो नदीम भाई बहुत ही बहुत ही शानदार आपने मैसेज दिया है, हमारे दर्शकों को ये चीज़ समझ में आएगी और जो लोग देख रहे होंगे उनमें से ये चीज़ जो बनना चाहते होंगे उनको भी ये काफ़ी फ़ायदेमंद रहेगा। और हम आपको शुभकामनाएं देते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद, thank you.